तो यह बन गए अपने मंचुरन बहुत ही यमी दिख रहा है बहुत टेस्टी बहुत इजी डेश है और कुरेंटाइन में अपनी फैमिली के साथ इस चीज को एंजॉय कर सकते हैं और रेसिपी बिन स्किप करें देखना मज़ा आ जाए गाया तो यह सबसे पहले मेंचुरन बॉल्स बनाने के लिए से ही अपने को दो कद्दू कस करवी पत्ता गोभी कॉन फ्लार मैदा नमक अपना होगया घर का गरम मसाला मिर्ची और जिंजर गारलिक पेस्ट और होगया कांदा भी या मतलब प्यास टामाटर और हरीम प्यास अपनी अब डालेंगे थोड़ा सा कॉन फ्लार अगर कॉन फ्लार नहीं समझ रहे हो तो अरा रोट डाल दो अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा मैदा नलब कॉन फ्लार और मैदा दोनों डालेंगे और इसका आटा जैसा अपन गून देंगे उसमें सबसे वेले अपन डालेंगे न क्योंकि अगर आपको जादा जर्खा नहीं पसंदे तो जादा नहीं डालिएगा और सबसे आकरी में अपना भीया घर का गरम मसाला तो भी इसको अच्छा से गूनने के बाद आपने को इसकी बॉल्स बनानी जैसे आप देख सकते हैं आप एसी बॉल्स बनानी है कुछ तो भी आपनी सारी मंचुरिन की बॉल्स जो है वो रेडी हो चुकी है पर यार मंचुरिन की बॉल्स को फ्राय करके खाने से मतलब नहीं रहेगा जब तक आपके पास ग्रेवी ना हो तो जल्दी से अपन देखते कि इसकी ग्रेवी कैसे बनेगी हो तो भी आप अपने को अपनी मंचुवर्ण बॉल्स जो उनको डालना है तेल में फ्राय होने के लिए तो भी हमारी मंचिन बॉल्स बहुत सारी रेडी हो चुकी है और इसको बड़िया तेल में से गोल्डन ब्राउन होने तक करना है और पर निकालना है गैस को थोड़ा आप मद्धा तेज मद्धा तेज कर सकते हैं और बस जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो निकाल लेना तो भी आप बॉल्स बनने के बाद अब ग्रेवी बनाना है तो ग्रेवी कैसे बनाना है अपने को कड़ाई में तेल लेना है और तेल में टालना है बारिक कटा हुआ अपना होगया लसुन अब लसुन डालने के बाद कटियोगवी हरी मेर्ची यह और इसको अच्छा बढ़िया 30 से कर लो मेक्स मनलब इसको बूल लो और प्यास का कलर फड़ा मुझला पिंकिश होने तक इसको अच्छे से बूलना है अपने को अपना यह जो प्यास ही हो गया एकदम पिंकिश अब इसमें अपन डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और यह जो पाओड अनुसार नमक और अपने को डालना है कि इंग्रिकराइनट बोल सकता हूं तो में सोय सॉस जो बोलते है अपन ताकि इसमें इसका थोड़ा कलर आए एक से दो चमज बहुत होगा सोय सॉस क्योंकि वो कलर ज्यादा आजाए नहीं तो अब आता है वहारी अपने रेड चिली सॉस की यह भी अपने को डालना है एका चमज के आसपास ही इससे थोड़ा स्पाइसी टीस आजाता है पर या आती है अपने विनेगर की जो इसको इसका खटापन थोड़ा सा देगा तो एक चमज विनेगर तो काफी होगा यहां पर अपन डाले टमेटो सॉस भी अगर टमेटो सॉस नहीं है तो टमाटर थोड़े साप बार एक पीस के इसकी प्यूरी बना के कर सकते पर टमेटो सॉस है तो फिर कोई ज़रूरत ही नहीं है वो भी डाल दो पड़िया दो तीन चमज और इसको करना है अपने को अच्छे से मिक्स पर उसके पहले एक की इंग्रिडियेंट और आप चाहें तो क्रीम ले सकते हैं पर अगर क्रीम अ कि आपने को इसमें पानी डालना है जितनी ग्रेवी आपको रखना है उतना ही पानी डालना है अपनी मंचूरीन बॉस जा रही है ग्रेवी के अंदर जैसे ग्रेवी उबले नग जा आप इसमें बॉस डाल दो ताकि मजा आ जाएगा झाल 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 झाल